आओ करे हम आराधना मिलके करेंगे हम साधना दिल में हरा हो सद्वावना पावन जीवन की हो कावना दिश्पिता की आराधना उसकी आराधना उसकी आराधना वो करेंगा आराधना दिल के करेंगे हम साधना दिल में सदा हो सद्वावना पावन जीवन की हो कावना पावित्र परंप्रसाद में उपस्थेत अमारे प्रभुयेश्व मसेकी अराधना स्दूतियेवं महीमा होअवे पवित्र परंप्रसाद में उपसे हमारे जीवित प्रभु येश्व मसे की अराधना स्थुतियव महिमा होवे हम पर दया दिखाने वाला, हम पर करुणा दिखाने वाला और अपनी हरेक आशिशों से भर देने वाला प्रभु येश्व मसे उसकी स्थुति करते हुए बोले हालेलूया, हालेलूया, हमारे घरों में बरकत देने वाला, हमारे घर के हरेक सदस्य पर अपनी आशिशे बरसाने वाला प्रभियेश मसी किस्तुती करते हुए बोले हालेलूया करुणा सामर्थ दया शक्ती महानता से परिपूर्ण जीवित प्रभियेश मसी किस्तुती करते हुए बोले हालेलूया कृस्त में प्रिय विश्वासियो हमारे जीवन के बड़े बड़े बातों में हम प्रभू को अक्सर धन्यवाद देते हैं आईए आज के इस सुन्दर से शंड में हम अपनी छोटी छोटी बातों के लिए उन छोटी छोटी निवेदनों के लिए जिन्हें प्रभू ने पूरा किया है धन्यवाद दे चोटी चोटी आशिशों के लिए चोटी चोटे बरकतों के लिए प्रभु को धन्यवाद दे ऐसे कितने ही लोग है जो आज का यह दिन नहीं देख पाए जो सूरज की पहली किरण को नहीं देख पाए जो इस धूप को नहीं देख पाए हाँ प्रिय विश्वासियों वह आप पर दया करता है वह आपको नया दिन दिखाता है वह आप पर अपनी करुणा की अपनी दया की वर्शा करता है आईए प्रिय विश्वासियों स्तुति अराधना के इस घड़ी में उससे संपूर्ण दया और करुणा मांगते हुए और ध धन्यवादी हृदैस से धन्यवाद का कटोरा, धन्यवाद का प्याला उसके और प्रस्तुत करते हुए, धन्यवादी हृदैस से उसके सामने प्रस्तुत हो चाये। झाल, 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 झा झाल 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 आसों मैं हमेशा मैं बसा हूँ प्रभुजी तु मेरा नाम लेकर मुझे पुकारता है प्रभुजी दनेवाद येश्यू हरेक उस पल के लिए हरेक उस शन में प्रभु जब मैंने किसी के सामने नहीं बल्कि तेरे सामने अपने आसों को बहाया तु अपने वच्चन में कहता है कि मैंने तुम्हारे आसों को अपनी कुपी में जमा किया है दन्यवाद येश्यू हालेलूया, हालेलूया, हालेलूया आईए प्रेविश्वासियो पूर्न रूम से समर्पित करके हुए दन्यवाद की इस घड़ी में अपहार के साथ अपने आपको प्रकट करते हुए धन्यवाद दे उसकी स्तुति करें उसकी अराध ना करें एस लौची टूने चाहा कि मिट्टी के इस शरीर से भी तेरी सुति हो प्रभुची दनेवाद येश्यू जो तु मिट्टी के इस शरीर में भी अपनी महिमा को प्रकट होने देता है प्रभु आज इस योग की ठहरा प्रभू कि सारे रिदे से, सारी आत्मा से, सारी शक्ती से तुझे धन्यवाद दे सको प्रभू तेरी स्तुती कर सको प्रभू तुझे महिमा दे सको प्रभूची हर एक वंधन को खोल दे प्रभू मेरे मुख से तेरी स्थी, तेरी अरादना करने के लिए इस योग की बना प्रभची Thank you Lord Jesus Thank you Lord Jesus ऍश्यी इस अरादनारादनारादनारादनारादनारादना Thank you Lord,This Lord आये धन्यवाद भरे रिदेश से प्रभु के द्वारा दिये गए इस वच्छन को हम दोराए मैं प्रभु को प्यार करता हूँ क्योंकि वह मेरी पुकार सुनता है मैं जीवन भर उसका नाम लेता रहूँगा क्योंकि उसने मेरी दुहाई पर ध्यान दिया प्रभु निश्कपट लोगों की रक्षा करता है मैं निसहाई हो गया था और उसने मेरा उधार किया हालेलुया मेरी आत्मा तु फिर शांत हो जा क्योंकि प्रभु ने तेरा क्योंकि प्रभु ने तेरा उपकार किया है हालेलुया उसने मुझे मृत्यू से छड़ाया है उसने मेरे आसु पोच डाले है और मेरे पैरों को फिसल ने नहीं दिया हालेलुया जिससे मैं जीवितों के देश में प्रभु के सामने चलता रहूं यद्य भी मैंने कहा था मैं अत्यंत दुखी हूं तब भी मैंने बरोसा नहीं छोड़ा हालेलुया येश्य की स्तुति हो येश्य की महिमा हो येश्य की अराधना हो हालेलुया आये प्रिय विश्वासियो उस खुदावन शाफी को सारी महिमा के योग की ठहराए जो राजाओ का राजा है जो प्रभु का प्रभु है जो इतना महान है कि अपने आपको दीन हीन करके इस रोटी के रूप में आज हमारी आचनाए और हमारा धन्यवाद स्विकार करने हमारे बीच में आता है आये प्रिय विश्वासियो अपने आपको अपने परिवार को अपने बच्चों को अपने माता पिता को अपने पडोसियों को लेकर आए धन्यवाद बरे रदै इस से अपने आपको प्रसित करते हुए इस गीत को गा के उसकी स्तुती करें जब होता हूँ बेचैन कभी तेरी रूह तब मझे को थामती है मेरी मुश्किलों में हर एक दर्दर नम में को दावन तु ही मेरा शापी है करता हूँ तेरा शुक्रिया में प्रभू करता हूँ तेरा शुक्रिया में करता हूँ तेरा शुक्रिया में प्रभू करता हूँ तेरा शुक्रिया में तेरी तया में लिपटा मेरे हैता हूँ तेरे फजल में तेरी तया में लिपटा मेरे हैता हूँ प्रबुची जर इवानहें इस्छू मेरे हो आपन् किसा आपयों आलेलुए अलेलुए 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 ते की लोग अलेलुए लियु आफिते एक आम रभु तेरा देता है प्रिता और दूस्टित नहीं करतें निस सब अधों लोक जाते हैं कि तु हम अभी और अनत काल तब रभू को धंगे कहते हैं हाई एशू पृतक तेरी सुति नहीं करते हैं बल्कि तु ने हमें नया जीवन दिखाया है प्रभुची इसके लिए धन्यवाद के साथ प्रभुची अपने आपको समर्पित करते हैं तेरी सुति करते हैं ओ जीजिस ए मेरे प्रभूर ए मेरे ईश्वर आप्रभुची जैसे लगडा भिकारी तेरी सुति करते हैं तेरा नाम सुनने ही उच्छल पड़ा प्रभुची ये शुमसी के नाम से सुथी हो अराधना हो उस नाम की सुथी हो उस नाम की अराधना हो उस नाम की जैजिकार हो Thank you Jesus Oh praise you Jesus I love you Jesus Thank you Jesus Yes Lord तेनी मादी शुद करता हो तेरा शुक्रिया मैं प्रभू करता हो तेरा शुक्रिया मैं तेरे फजल में तेरी धया में लिपता में रहता हो तेरे फजल में तेरी धया में लिपता में रहता हो में रहता हो Thank you Jesus मेरे धन्यवादेश्यो Thank you Jesus Love you Jesus दिन्यवादेश्यो Praise the Lord आज हमारे लिए मनन का विशह है योहन का सु समाचारा थ्याइ सोला पर संग्या सोला से लेकर बीस था थोड़े ही समय बाद तुम लोग मुझे नहीं देखोगे और फिर थोड़े ही समय बाद मुझे देखोगे इस पर उनके कुछ शिश्यों ने आपस में यह कहा वह हम से यह क्या कहते है थोड़े ही समय बाद तुम मुझे नहीं देखोगे और फिर थोड़े ही समय बाद तुम मुझे देखोगे और क्योंकि मैं पिता के पास जा रहा हूँ इसलिए वे कहते थे वह जो थोड़ा समय कहते हैं इसका अर्थ क्या है? हम इसकी बात नहीं समझ पा रहे हैं इसा ने ये जानकर किवे मुझे से प्रश्ण पूछना चाहते हैं उनसे कहा तुम आपस में मेरे ये कधन के अर्थ पर विचार विमर्ष कर रहे हैं कि थोड़े ही समय बाद तुम मुझे नहीं देखोगे और फिर थोड़े ही समय बाद मुझे देखोगे मैं तुम लोगों से यह कहता हूँ तुम रहोगे और विलाप करोगे पर अनन्द मनाएगा तुम शोग करोगे किन्दु तुमारा शोग आनन्द बन जाएगा कृस्मे प्यारे भाई और बहनों संद्योहन किसु समचार से फिर से हमने पाद सुना और जैसे सुनते सुनते हमें भी तोड़ा कन्फ्यूशन इस बातों में लगी यह कन्फ्यूशन है उस समय भी उनके शिश्यों के बीच में बना रहा था थोड़े समय बाद तुम मुझे देखोगे फिर थोड़े समय के बाद तुम मुझे देखोगे ये सब उनके चायसिर के उपर से जा रहा था हालागी प्रभू अपनी मृत्यों और उनके बाद पनुरुधान के विशय में भविशयवानी के रूप में इन बातों को उनके सामने रख रहे थे लेकिन शेश्या ये बात उस समय नहीं समझ पाये थे प्यारे भाई और बैनों कभी-कभी अगर प्रभू का वचन हमें समझ भी नहीं नहीं आए तो भी फिक्र ना करिए ऐसा ज़रूरी नहीं है कि प्रभू का तमाम वचन हम पूरी तरस समझें क्योंकि ये इश्वर का वचन है और जैसे जैसे हमारे जीवन में जब इन वचनों को हम अनुभाव करेंगे तो प्रभू का तमाम वचनों को हमारे जीवन में उसे हम समझने की कोशिश करेंगे प्यारे भाई और बैनों आज वचनों में कहा गया है कि तुम लोग रोगे और संसार आनन्द मनाएंगे तुम शोग मनाओगे और संसार खुशिया मनाएगी प्यारे भाई और बेहनों प्रभू का शेश्या इस जुनिया के तोर तरीकों पर चलना जरूरी नहीं है अक्सर प्रभू के शेश्या इस जुनिया के तोर तरीकों के विपरी चलते हैं अगर सो में से निन्यानवे लोग भी बे इमान है प्रभू का शेश्या को इमान बने रहना है इमानदारी के साथ जीना है तो जरूरी नहीं है कि दुनिया के जिस तरह की रीत रिवाज है उसी तरह ही प्रभू का शिश्या भी चले जबकि हमारे जीवन में हम देखते हैं कि प्रभू का सच्छा शिश्या जब प्रभू के रह पर चलने की कोशिश करते हैं तो इस दुनिया के तोर तरीकों की विपरी जाना अधिक सहज वालूम पड़ता है प्यारे भाई और बहनों प्रभू का शिश्यों को कोई आप्शन नहीं है अच्छे समय बुरे समय हमें हर समय प्रभू का साथ्ष्य देना है प्रभू के वच्छनों पर चलना है ऐसा हम कभी एक्सक्यूस नहीं कर सकते हैं कि सामने वाला ऐसा कर रहा है पीछे वाला ऐसे कर रहा है तो मैं भी ऐसा कर सकता हूं नहीं प्रभू के शिश्यों का एक ही उसूल है वो बदल नहीं जा सकता है बले दुनिया के उसूल कुछ भी हो, दुनिया के चलने की तरीका कुछ भी हो, दुनिया के रीत रिवाज बले कुछ भी हो, लेकिन प्रभू के शिश्य को अगर उनके शिश्य बने रहना है, तो प्रभू के वचनों पर ही चलना होगा, ऐसा हम कदाबी excuse नहीं दे सकते हैं कि अधिकांश लोग ऐसे करते हैं तो मैं भी ऐसे करने लगा हूं ये कोई justification नहीं रहा अधिकांश लोग बेमान हैं तो मैं भी थोड़ी बहुत बेमानी कर ली ये हमारे लिए justification नहीं है अगर प्रभू का शिश्य हम सच्चे रूप से बनना चाहें तो बले सो में सो भी बेमान बन जाए पर मुझे इमानदार बने रहने का ये बुलावा है तबी प्रभू के राह तुनावती पून है कथिन है, सकरा है जिस पर थोड़े ही लोग चलते हैं दुनिया के तोर तरीके और दुनिया के जो रास्ते हैं बहुत लंबे चोड़े और आसान दायक हो सकता है लेकिन प्रभू के सच्चे शिश्य शायद कठिनाईयों से चले दुख तकलीफों से चले बीमारीयों से चले फिर भी प्रभू के वच्चनों पर आधारित चलना जरूरी है हमारे लिए ये जो एक प्रकार से अधिकांश लोगों के तोर तरीके हमारे जीवन के तोर तरीकों को कभी भी सही ठहराया नहीं जा सकता है आपके और मेरे बुलावा ये है कि हम प्रभू के उस चुनावती पूरवक राह पर चले आमी विनती सुनने वाले मेरे आसुनी हाने वाले चंगाई देने वाले स्तुती हो ये शुराजा स्तुती हो ये शुराजा विनती सुनने वाले मेरे आसुनी हाने वाले चंगाई देने वाले स्तुती हो ये शुराजा स्तुती हो ये शुराजा इतिहास के दूसरे ग्रिंद अध्याई छे वचन संक्या उनने से बीस में हम पढ़ते हैं वचन कहता है प्रभू मेरे इस्वर अपने दास की प्रातना तथा अनुनई पर ध्यान दे जो दुहाई और प्रातना तेरा सेवक तेरे सामने प्रस्तुत कर रहा है उसे सुनने की कृपा कर तेरी कृपा दृष्टी दिन रात इस मंदिर पर बनी रहे इस स्तान पर जिसके विशय में तूने कहा है कि मेरा नाम यहाँ विद्धमान रहेगा प्रभू योख्रिस्त मुपस्तिती सामस्य नाचरी यहाँ तेरा नाम ही नहीं बलकी तू स्वयम पून रूप से विद्धमान है हम विश्वास करते हैं प्रभू और विश्वास के साथ इस वचन की योग्यता से प्रातना करते हैं सोनी टोपो को समर्पित करते हुए हिरदय से संबंदित बीमारी से उसे पून चंगाई प्रदान कर प्रभू हम प्रातना करते हैं अनीता मिंज को समर्पित करते हुए हम प्रातना करते हैं विवान को समर्पित करते हुए प्रभू जो गंभीर रूप से दुरगटना ग्रिस्तो होकर इस समय हॉस्पिटल में हैं प्रभू उनकी पूर्ण चंगाई के लिए तुझे धन्यवाद देते हुए प्राथना करते हैं हम अपनी धर्मिक्ता के कारण विश्वास के कारण नहीं बलकि तेरी दया पर तेरे प्रेम पर तेरी करुणा पर वरोसा रख कर इस समय हम तुझसे प्राथना करते हैं हम प्राथना करते हैं प्रभू मोहित टुपो को समर्पित करते हुए उसके सभी सारिरिक बीमारियों से उसे चंगाई प्रदान कर। प्रभू तु वही प्रभू है जो सत्पती का नौकर लगवा ग्रस्त हो गया था प्रभू और उसे पून चंगाई प्रदान किया उसी समान हमारी नरोगी भाई बहनों के जीवन में तु हात बढ़ा कर अपने सेवा कीसा नाजीरी के नाम पर स्वस्तिलाब चिन्दता चमतक कार प्रकट होने दें इन सबी अरशियों को लेकर प्रभू तुझे धन्यवाद देते इस समय प्रात्ना करते हैं हालिलुया, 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 हाल मेरी मर्जी चंगा हो जा, ये बोलकर किया शिफा मेरी मर्जी चंगा हो जा, ये बोलकर किया शिफा स्वामी ये बोलकर किया शिफा मेरे आसों ने हाने वारे, चंगा है देने वारे खुती हो ये शुराजा हे ये शु, हमारे राजा, हमारे नाहत, हमारे प्रभू, हमारी इस्वर इसाया नभी बताते हैं प्रभू राजा हिज किया दिवार की ओर मुह करके तुझ से प्रात्ना की प्रभू, कृपिया याद कर कि मैं इमानदार और सच्छे हिर्दय से तेरा सेवक रहा हूँ और जो तुझे प्रियर है वही करता रहा और राजा हिज किया भूट-भूट कर रोने लगा प्रभू, तुने उसकी प्रात्नाओं को सुनी, उसके आसुओं को देखा और उसके आसुओं को पोच्छते हुए, उसकी प्रात्नाओं को स्विकार करते हुए उसकी आयू 15 वर्स तक बढ़ा दिया हाप यारे प्रभू, उसी प्रकार हम तेरे चर्णों पर आकर, तेरी वेदी के सम्मू काकर, तेरे सम्मू काकर, हम प्राथना करते हैं एली गुंजाल वेश को समर्पित करते हुए उसके परिवार में आ, उसके घर में आ, उसके परिवार के सदस्यों में आ और उनके सभी बंधनों को तोड़ डाल प्रभू, उनके परिवार के सभी सदस्यों को सभी प्रिकार के रोग और बीमारियों से चंगाई प्रदान कर, प्रभू हम प्रातना करते हैं उसके परिवार में आ और उसके आर्थिक तंगी में उसे सफलता प्रदान कर, उनके जालुस के समान उन सभी परिवारों के लिए जहां आसांती है जहां दुक है जहां निरासा है प्रभू सैतानिक बंधने हैं पूरवजों के द्वारा आने वाले स्राप और अभी साप है नसा के बंधने हैं ये प्यारे प्रभू सारे बंधनों को तोड़ डाल और मुक्ति का लागमन उन परिवारों में हैं, हो इसके लिए इस समय हम राथना करते हैं। जो इस नित्य अराधना में तेरे साथ जुड़कर प्राथना कर रहे हैं। जो इस नित्य अर्जियों को लेकर प्रभू तेरी और उठाते हैं। जो इस नित्य अर्जियों को लेकर रहे हैं। चंगाई देने वाले सुति हो येशु राजा मेरे आसो निहाने वाले चंगाई देने वाले सुति हो येशु राजा सुति हो येशु राजा